जनता देगी जवाव और ये कहेंगे कि इवी एम है खराव आज तारीक को हम सरकार बना रहे हैं मेरे पाज सभी रिपोर्ट से हैं इसको आप कैसे देखते हैं क्योंकि अरेक एक्जिक पोर में आईना नहीं बालता को जाता पर देखिए आज तारीक को हम सरकार बना रहे हैं मेरे पाज सभी रिपोर्ट से हैं और आज तारीक के बाद आपके सामने है आज तारीक को जनता देगी जवाव और ये कहेंगे कि इवियम है खराब जनता जवाव देगी आज तारीक को अरिया रोप लगाएंगे ये कहेंगे इवियम खराब है इवियम को दोस्त लेंगे ये देने वाले हैं आप देखना है जी मैंने क्या कहा है आज तारीक को जनता देगी जवाव ये कहेंगे इवियम है खराब मैंने कहा कि पूर्ण बहुमत से हम सरकार बना रहे हैं और देखिए कहीं सिक्टों को अपर हमारा मुकाबला था इसे हम चूते नहीं हैं कहीं सिक्टों पर मुकाबला में हैं हम सरकार बना रही है हम तीसरी बार हरियाना के अंदर अपने कामों के बल के उपकर आदमी अमोदी जी और हमारा डबल इंजन की सरकार ने जो मिलकर के हरियाना के लोगों के हित में निर्ना किये हैं वो लाजबाब निर्ना है ऐसे नहीं है लोगों के जीवन को सल सुगन करने का काम और लोगों को रहत देने का काम जो कॉंग्रस ने लोगों को लाइन में खड़ा कर दिया था जो कॉंग्रस ने लोगों को परतारित किया था कि गैस का सिरेंडर भी चार दिन के अंदर मिलता था चार दन में भी अगर अंती विक्ति को नहीं मिल रहा है तो अगले चार दिन वेट करनी पड़ती थी उससे भी रहा दलाई है आम ग्रीव विक्ति तक योजनाबत तरीके से हमारी सरकार ने लाप पहुंचाया है और उसका एक पॉजिटिव मेसेज हर समाज के अंदर है हर वरक के लिए काम किया है बिना भेजबाव के हमने काम किया है और उसी के अधार के उपर मैं ये बात कह रहा हूँ कि आठ तारीक को भारतिय जनिता पार्टी पूर बहुमत की सरकार बना रहे है